अख़बार की रिपोर्ट यह कहती है कि पूरी दुनिया में तेजी के साथ बढ़ने वाला कोई रोग है तो वो है मनोरोग जिसमें तनाव, चिंता, डिप्रेशन, भै, अनिद्रा, इतने रोग शामिल है चिंता इसकदर लोगों की बढ़ती जा रही है कि रात की नीद्ध हराम हो गई बेटी की शादी कब होगी, बेटे के अच्छे नंबर कब आएंगे, अच्छी नौकरी कब मिलेगी, ये कब होगा, वो कब होगा, किराय के घर में से हमारा घर कब बनेगा इस प्रकार की तरह तरह की चिंताएं जो है, मनश्यों की भीतर बढ़ती जा रही है हकीकत में चिंता हल नहीं है, चिंतन से हल संभव है, चिंता से हल नहीं हो सकता अगर चिंता करने से ही प्राब्लेमों का सुलिशन हो जाता, तो मैं भी खूब चिंता करूँ, और संत कभीर और महापुरुष भी खूब चिंता करें, लेकिन महापुरुषों ने चिंता को रोग बताया है और डाकीनी बताया है, चिंता ऐसी डाकीनी काती कले जो खाए, वैद्य विचारा क्या करें कहां तक दवा खिलाए, लेकिन इस कलजुग में हर चीज में थोड़ी बहुत मोडिफिकेशन है, तो संत कभीर के इस दोहे में भी बापुजी ने थोड़ा मोडिफिकेशन कर दि चिंता ऐसी डाकीनी, काटी कले जो खाए, संत विचारे क्या करें, कहां तक कथा सुना है चिंता से चतुराई घटे, हो बल बुद्धी की हानी, चिंता कभ हूँ न कीजिए, चिंता अरीसम जानी तो इसलिए ये दैवी हास्य प्रयोग जो है, ये बड़ा कारगर है, और विदेश के लोग कहते हैं, कि जो खिल खिलाकर हसते हैं, हसने से खून बढ़ता है, उर्जा बढ़ती है, रोक प्रतिकारक शक्ती बढ़ती है, मन प्रफुलित होता है, चेहरे की मास पेशियां ठीक काम करने लगती है, और चिंता से तनाव दूर होता है, अपसमार और अवसाद दूर होता है, इसलिए 24 घंटे में एक या दो बार पांच मिनट के लिए ही सही, लेकिन खूब खिल खिलाकर हसना चाहिए, क्योंकि डॉक्टर बोलते हैं कि आपके हमारे शरीर में कुछ ऐसे सेल्स हैं, जो अभी तक बंद पड़े हुए, जो खुल जाएं, तो हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, वो सेल्स ना इंजेक्शन से खुलेंगे, ना टेबलेट से खुलेंगे, ना कैपसूल से खुलेंगे, ना किसी सिरफ से खुलेंगे, ना किसी जड़ी बुटी से खुलेंगे, वो जब आप उनमुक्त खिल खिलाकर हसेंगे, तो वो सेल्स से खुल जाएंगे, जो आपके आ प्रवादी देशों में कलबें खुल गई जिसे लाफिंग कलब कहते हैं हर रोज मॉर्णिंग वाक पर कुछ लोग जाते और हसने की कोशिश करते मैंने उस लाफिंग कलब के मेंबरों को एक दिन देखा कि वो कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ हा हा ही ही एक ने बोला फ 15 लोगों का ग्रुप है एक व्यक्ति ने ऐसा कहा बाकी के 14 लोग उसको फॉलो करते हैं हा हा ही ही और जोर जोर से यदर माइक है आपके कान के परदे धिले हो जाएंगे मैं धिले से बोल रहा हूँ माइक को थोड़ा दूर करके बोलो हा हा ही ही अब इसमें क्या मजा आ रह और इसी को दुरा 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 के और फिर हसने की कोशिश करते हा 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 ही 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 लेकिन बापुजी ने नया फर्मूला क्रियेट किया वो ये है कि तुम पहले धीरे से भगवान के नाम का किर्तन करो उस किर्तन के टेम्पो को, उसकी स्पीड को, उसकी गती को धीरे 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 बढ़ने दो और बढ़ते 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 इतनी बढ़ जाए कि दोनों हाथों से तालियां बजाते जाओ उससे क्या होगा कि जैसे हमारे पूरे मकान में बिजली का स्वीच बोर्ड होता है लाइट का पंखे का और भी अलग-अलग एसी का हीटर का गीजर का उसको अन और आफ कर सकते हैं ऐसे ही आपके हमारे पूरे शरीर का स्वीच बोर्ड आपके हमारे हाथों में और जब भगवन नाम किर्टन हो और जब गुरुजी आते हैं और जब विदा लेते हैं पूरे पंडाल में सब लोग खड़े होते हैं जम्प करवाए जाते हैं पांच मिनट आठ मिनट जब जम्पिंग होती है तो अटोमेटिक वो जो पैर के भी स्विच बॉर्ड है वो भी दबते हैं एक्यू प्रिशर हो जाता है और अटोमेटिक भक्ति लाब तो होता ही है रदय में आनंद लाब तो होता ही है लेकिन आपका स्वास्ते भी पहले से ज्यादा बैतर होने लगता है देटिश टॉटली साइंटिफिक इस बात को विज्ञान भी जो है प्रूव कर रहा है कि अल्टरनेटिव मेडिसिन इसको नाम दिया हॉलिस्टिक मेडिसिन कि हम कोई अंग्रेजी दवा नहीं ले रहे और हम बिना दवाई के हम कैसे अपनी अबियत को कैसे स्वास्थे को हम अपना बैटर रख सकते उसके लिए सूर्य चिकित्सा चुम्बक चिकित्सा कि एक मैगनेट पर पानी रखो और मैगनेटिक वाटर बनाओ और वो सुबह सुबह पीओ तो फाइदा होगा और जिनको हार्ट की तकलीफ है उन लोगों को तो रुद्राक्ष माला मिलेगी ले जाना अत्वा आपके घर में होगी लेकिन वो दाने जो है वो सिर्फ इसी काम के लिए हो कि रात को पानी में भिगो दिया और सुबह सुबह वो पानी पिया तो रुद्राक्ष से वो पानी चार्ज हो जाता है तो वो हार्ट के लिए बहु अध्वा उसकी जो नली है वो छोटी है तो ऐसे लोगों को या ऐसे रोगियों को तो रुद्राक्ष जरूर धारन करना चाहिए और उसके साथ साथ दो तिन चुटकी अर्जुन छाल का चुरना शहद के साथ या घी के साथ लेना चाहिए तो इससे हाट की कोई भी समस्या नह अर्म्शुकाट को भारी भोजन नहीं करने हालका फूलका तो तो आप हास्य प्रेवक करें थोड़ी देल भगवान के नाम के साथ हमें अमेरिका को फॉल नहीं करना है हा हा ही ही भूल जाओ अभी तो भगवान के नाम से हम लोग अपने भीतर की सोई हुई खुशी को और हास्य को उभारे हैं क्योंकि जितने भी जनावर हैं और जितने भी पशुपक्षी हैं भगवान ने किसी में हसने की ताकत नहीं दी सिर्फ मनुष्य को ये शक्ति दी है लेकिन माना वे शक्ति का सदुप्योग नहीं करता यहां बैठे हुए कितने लोग ऐसे होंगे उनसे पूछिए कि आप अच्छे से कब हसे थे उनको याद नहीं होगा कि एक महिना हो गया कि दो महिना हो गया घर की परेशानिया इतनी है कि हसने ही भूल गए इसलिए हसने से खून बढ़ता है ब्लड सर्कुलेशन ठीक काम करता है तो हम धीरे धीरे पहले भगवान का नाम लेंगे हरियो मा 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 हर यो मा हर यो मा हर यो मा पूरी शक्ती के साथ हर यो मरियो मरियो जो नहीं बोलता दो उसे कौनी ठोक देना हर यो मरियो मरियो हुआ है हुआ हाँ मिया जी दूबले क्यों हो बोले सारे गाउं की फिकर वे कोड़े मेंज होगा देका जाहाइगा फिर से करो हरी यो मा हरी यो मा हरीयो मा हरीयो मा घर यो जलो इधा करिसे आव अ तककर सीवतving व एंया शीवा ओम जिस्टाऑ ο मां ऩ अ बाफ रम जए ओम्हाट्व ओमधिण स्योप मैं प्रहों मैं मैं घरों मैं तूल हर योम मा हर योम मा हर योमा हर योमा हर योम मा हर योमेक जै हो रोनगोड हुपर मिलायववा झाल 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 अगर 24 गंते में सुबह शाम ऐसा कर लो तो आपका क्या बिगड़ता है बुलो एक रुपया खर्च हो रहा है क्या और फाइदा बहुत है इसका देवी हास्य प्रयोग झाल कर दो झाल झाल